जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। माननीय kamalnath जी।
हमारे जिले के प्रभारी मंत्री और मंत्रिमंडल में मेरे साथी सुखदेव पांसे जी, हमारे भूतपूर्व मंत्री और जिन्होंने अपने विधायक पद से इस्तीफा देकर मुझे ये चुनाव लड़ने का मौका दिया, दीपक सक्सेना जी, गंगा तिवारी जी, हमारे मध्य प्रदेश महिला congress की अध्यक्ष मांडवी चौहान जी, हमारे रिपब्लिकन पार्टी के नेता रामटेके जी, सभी यहाँ उपस्थित विधायकगण, भूतपूर्व विधायकगण, नेतागण और बाहर से विभिन्न जिले से आए हुए मेरे साथीगण और यहाँ उपस्थित chhindwara के भाइयों और बहनों, जिन्होंने मुझे साहस दी, जिन्होंने अपना प्यार दिया, जिस प्यार और साहस से मैंने अपने जवानी से लेके आज तक ये यात्रा काटी है। आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, आप आज यहाँ आए। 40 साल पहले मैंने अपना पहला नामांकन पत्र भरा था। लगभग 40 साल पहले मैं एक नौजवान, 40 साल पहले मैं एक नौजवान आपके बीच में आया था, आपसे निवेदन किया था कि आप मुझे उस जिले की जिम्मेदारी दीजिए जो जिला उपेक्षित रहा, उस जिले की जिम्मेदारी दीजिए जिसमें 2000 गांव हैं, उस जिले की जिम्मेदारी दीजिए जहां 2000 गांव में से केवल 400 गांव में बिजली थी। 40 साल पहले हमारे chhindwara के मतदाताओं ने, chhindwara की जनता ने मुझ पर विश्वास किया, एक नौजवान पर विश्वास किया, एक नौजवान पर विश्वास किया और एक नई शुरुआत हुई। 40 साल पहले का chhindwara आप जानते हैं, बहुतों का तो लगभग सबका है जो बैठे हैं, जन्म भी नहीं हुआ था। सही बात है ना, जन्म नहीं हुआ था। इन्होंने तो वो सब देखा नहीं जो मैंने अपने सफर में देखा। उन्होंने यही chhindwara शहर में पानी हफ्ते में 2 दिन आता था, हफ्ते में 2 दिन पानी आता था। कौन सी हमारी सड़कें थी, लोग तरसते थे कि हमने तो कभी उद्योग देखा नहीं है, एक कारखाने की चिमनी भी नहीं देखी थी, कोई उद्योग नहीं थे, कोई रेलगाड़ी जो पांडुरना से गुजरती है, एक रेलगाड़ी नहीं रुकती थी पांडुरना में। यहाँ ऐसे भी गांव थे, इतने सारे ऐसे भी गांव थे जहां मैं जाता था और मुझे कोई आवेदन नहीं मिलता था, क्योंकि लिखने वाला नहीं मिलता था। और अगर लिखने वाला मिल जाता था तो मांगने वाला नहीं मिलता था। वो भी एक chhindwara था जहां यही chhindwara में कोई किसी ने सोचा भी नहीं था कि केवल बड़ी रेल लाइन ही नहीं होगी, पर एक ऐसी रेल चलेगी दिल्ली तक जो दिल्ली जाके समाप्त हो जाए और chhindwara, दिल्ली से chhindwara आए और chhindwara आके समाप्त हो जाए। पर मेरा स्वप्न था कि हम एक नया इतिहास बनाएं, हम विकास का एक इतिहास बनाएं। शुरुआत करी जो जिम्मेदारी मुझ पर 2000 गांव की थी। कौन सी समस्या हमारे पास नहीं थी, कौन सी समस्या हमारे पास नहीं थी उस समय। हमारे कृषि क्षेत्र में लोगों ने सोयाबीन के बारे में नहीं सोचा था। सोयाबीन का बोने से लोग घबराते थे। एक क्रांति शुरू हुई, सोयाबीन अभियान शुरू किया, कुछ ताकत आई। हमारे किसानों में कितना ज्ञान था, बीज और खाद का कितना ज्ञान था, वो भी एक chhindwara था। आज का chhindwara आप सबके सामने है, आज का बढ़ता हुआ और बदलता हुआ chhindwara आप सबके सामने है। आगे का रास्ता भी बहुत लंबा है, आगे का रास्ता बहुत लंबा है, बहुत सारी चुनौतियां हैं, और ये रास्ता भी हम सबको साथ मिलके पार करना पड़ेगा। लगभग 110 दिन हुए हैं जब से मंत्रिमंडल ने शपथ ली। मैं तो हमेशा कहता हूं कि भोपाल में, madhya pradesh में congress की तो सरकार है, congress की सरकार है, पर साथ साथ chhindwara की भी सरकार madhya pradesh में है। कैसा प्रदेश हमें सौंपा? 15 साल भारतीय जनता पार्टी और 5 साल modi जी ने कैसा प्रदेश हमें सौंपा? एक ऐसा प्रदेश सौंपा जहां किसानों की आत्महत्या में हम नंबर 1, बलात्कार में नंबर 1, बेरोजगारी में नंबर 1, ऐसा प्रदेश सौंपा। और कितनी बड़ी बड़ी बातें जब मैं पढ़ता हूं कभी कि कैसी बातें करते हैं आज modi जी, कैसी बातें modi जी करते हैं।
कहते हैं, मैं तो पूछता हूं कि आप जवाब दे दीजिए, आप हिसाब दे दीजिए। कल इन्होंने अपना घोषणा पत्र निकाला, जुमला पत्र है या घोषणा पत्र है? 5 साल पहले का घोषणा पत्र था, उसका हिसाब किताब आप दे दीजिए पहले। उसका हिसाब किताब तो देंगे नहीं, तरह तरह की बातें करने लग जाएंगे। राष्ट्रवाद की बात करेंगे, देश की सुरक्षा की बात करेंगे। modi जी आप क्या समझाएंगे हमें देश की सुरक्षा? क्या 5 साल पहले क्या देश असुरक्षित था? modi जी जब आपने पैंट और पजामा पहनना नहीं सीखा था, तब जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी जी ने इस देश की फौज बनाई, इस देश का एयरफोर्स बनाया, वायुसेना बनाई, इस देश की नेवी बनाई, हमारी इंडियन मिलिट्री एकेडमी, हमारा एनडीए, हमारे सैनिक स्कूल। modi जी आपको क्या पता, और आज आप देश को गुमराह करने जा रहे हैं। सोचते अपना देश इतना मूर्ख है। आज वो बात नहीं करेंगे जो पहले करते थे 5 साल पहले, जब ये प्रधानमंत्री बनना चाहते थे। प्रधानमंत्री बन भी गए, कितने सारे नारे दिया करते थे नौजवानों को, जो आज सबसे बड़ी चुनौती हमारी है, make in India, skill India, digital India, याद है ये नारे? आज इसके बारे में कुछ नहीं कहेंगे। कोई है यार make in India, digital India वाला, स्किल इंडिया वाला? ये modi जी इसका जवाब नहीं देंगे। और अच्छे दिन आ रहे हैं, अच्छे दिन आ रहे हैं। modi जी ये नारा सबको याद है, अच्छे दिन आ रहे हैं। अब जनता क्या कह रही है? आखिरी दिन आ रहे हैं आपके आखिरी दिन। और क्या बात है modi जी की, क्या बात है। 15 लाख की बात तो बहुत हो गई, सब जानते हैं 15 लाख का क्या हुआ, कितनों से खाते खुलवाए, लाखों की संख्या में लोगों से खाते खुलवाए। 600 रुपए से खाता खोला, वो 600 के 500 हो गए, बैंक ने 100 रुपए तो काट लिए। और लोग इंतजार करते रहे, नोटबंदी कर ली, क्या क्या नहीं किया। और आज इन सब चीजों पर कोई जवाब नहीं, कोई हिसाब नहीं। मैं तो modi जी से पूछता हूं, हिसाब किताब दीजिए, जनता को बताइए कितने करोड़ नौजवानों को आपने रोजगार दिया। और तब आप कहने लग जाए कि मैं तो चौकीदार हूं। किसके चौकीदार है modi जी? किसके चौकीदार है modi जी? जिन किसानों ने आत्महत्या करी उनके चौकीदार है, जो आज बेरोजगार नौजवान है उनके चौकीदार है। मैं तो पूछना चाहता हूं किसके चौकीदार है? कहता मैं देश की चौकीदारी कर रहा हूं। आज तो देश गवाह है इनके चौकीदारी में क्या क्या हो गया पिछले 5 साल में। पूरा विश्व देख रहा है, पूरा विश्व देख रहा है। अपने इस चुनाव को हमारा प्रजातंत्र, विश्व में सबसे बड़ा प्रजातंत्र हमारा भारत है और पूरा विश्व देख रहा है भारत की ओर, और पूरा विश्व देख रहा है कि एक ही उम्मीदवार है, एक ही व्यक्ति चुनाव में उतरा है जो कहता है मैं चौकीदार हूं, मैं चौकीदार हूं। ये क्या मजाक कर रहे हैं, ये किस तरह का आप मजाक कर रहे हैं? चौकीदार हूं, चौकीदार हूं, कभी कहेंगे मेरे नीचे ही देश सुरक्षित है। राष्ट्रवाद की बात करेंगे और राष्ट्रवाद का पाठ आप किसे पढ़ाएंगे modi जी? congress को पढ़ाएंगे राष्ट्रवाद का पाठ? modi जी, मैं तो आपसे पूछता हूं कि आप तो बता दीजिए जनता को, एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी का नाम बता दीजिए जो कभी आपके पार्टी में रहा हुआ हो। एक स्वतंत्र संग्राम सेनानी नहीं है। और ये राष्ट्रवाद का पाठ पढ़ाने आए हैं congress पार्टी को। ये कलाकारी की राजनीति, ये कलाकारी की राजनीति है। और अब तो पिछले 3 दिन से उन्होंने सोचा kamalnath को कैसे दबाया जाए, kamalnath को कैसे दबाया जाए, दबाने का प्रयास कर रहे हैं। मैं कह दूं modi जी को, आप ये प्रयास तो कर रहे हैं, मेरे राजनीतिक जीवन में मुझे कि कोई दबा नहीं पाया। modi जी, देश की जनता समझती है, देश की जनता समझती है कि आप किस लिए कर रहे हैं। देश की जनता समझती है, खास करके हमारे chhindwara की जनता तो समझती है। और जिन्होंने 40 साल मुझे जान लिया, पहचान लिया, और अगर मैं मानता हूं कि मेरी सबसे बड़ी पूंजी है वो ये है कि chhindwara के कोई व्यक्ति।